अस्सलाम वालेकुम विफियंस। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है बजट्स। हम आज के टॉपिक में ये देखेंगे कि बजट्स क्या होते हैं और कुछ बजट्स की एग्जांपल्स देखेंगे जिससे हम ये समझ सकें कि कंप्यूटेशनल एस्पेक्ट्स ऑफ बजटिंग क्या है। Budget जो होता है वो किसी भी बिज़नेस का एक प्लान होता है जिसको मैं फाइनेंशियल टर्म्स में एक्सप्रेस करूँ। टिपिकली ऑर्गेनाइजेशंस एनुअली अपने बजट्स प्रिपेयर करती हैं और जब वो प्रिपेयर करती हैं तो उनका मेन मकसद ये होता है कि डिफरेंट डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज़ को वो आपस में कोऑर्डिनेट कर सकें और कंपनी का जो प्लान है वो इंडिविजुअल्स तक कम्युनिकेट कर सकें, साथ में आ, कुछ टारगेट रखकर और अपने मैनेजर्स को मोटिवेट कर सकें to achieve those targets by setting certain targets in monetary terms. Monetary terms में कुछ टारगेट सेट कर कर और मैनेजर्स को मोटिवेट किया जाए उन टारगेट्स को अचीव करने के लिए। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से बजट्स बनाए जाते हैं। इफ़ेक्टिवली हम ये कह सकते हैं इन शॉर्ट कि ये एक प्लान होता है कि बिज़नेस अगले साल क्या करेगी और ये प्लान होता है expressed in financial terms in numbers. अच्छा, जब हम बजट्स की बात करते हैं तो कुछ बनते हैं फंक्शनल बजट्स। फंक्शनल बजट्स यानी कि एक कंपनी के जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं या अलग अलग फंक्शंस हैं, हर फंक्शन का एक अलग Budget बनाना। मिसाल के तौर पर सेल्स, प्रोडक्शन, मटेरियल परचेजेस या मटेरियल कंजम्पशन, इनके बजट्स बनाना। बाय सेल्स Budget हमारा मतलब ये है कि ये देखना कि अगले साल हमारा टारगेट क्या है, कि हमें कितनी सेल्स अचीव करनी है एक्सप्रेस्ड इन फाइनेंशियल टर्म्स। या बाय प्रोडक्शन Budget हमारा कहने का मतलब ये है कि अगले साल हम कितने यूनिट्स की प्रोडक्शन करेंगे। बाय मटेरियल परचेजेस Budget हमारा मतलब ये है कि अगले साल हम कितना मटेरियल परचेज करेंगे एंड सो ऑन। तो हम कुछ फंक्शनल बजट्स की एग्जांपल देखते हैं और उससे देखते हैं कि कंपनी में बजट्स किस तरह से बनते हैं। हम एक कंपनी की एग्जांपल ले लेते हैं और उस कंपनी का एक डेटा लिखकर और हम उस कंपनी का सेल्स Budget प्रिपेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम बना रहे हैं अपना सेल्स Budget और ये देखते हैं कि सेल्स Budget किस तरह का होता है। एक बिल्कुल ही बेसिक सी फॉर्म हम सेल्स Budget की देखेंगे, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ों में नहीं जाएंगे। Let's say कि एक कंपनी का कुछ डेटा है, कंपनी दो प्रोडक्ट्स बनाती है और वो बनाती है भाई प्रोडक्ट एक्स and product Y. ये इस कंपनी के दो अलग प्रोडक्ट्स हैं। इन दोनों की अपनी अपनी सेलिंग प्राइस है। कंपनी ये प्रोडक्ट्स बनाकर बेचती है और जो सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट होती है, यानी कि एक यूनिट मार्केट में कितने का बिकता है। फॉर एग्जांपल प्रोडक्ट एक्स की सेलिंग प्राइस है 900 एंड प्रोडक्ट वाई की सेलिंग प्राइस है 800। और जो वॉल्यूम है, यानी कि in terms of units, company अपने Budget में ये लिखना चाह रही है कि अगले साल हम कितने यूनिट्स बेचेंगे, हमारा क्या टारगेट है। कंपनी का टारगेट ये है कि जो अगले साल का हम Budget बना रहे हैं उस हिसाब से कंपनी अगले साल जो है वो 1000 यूनिट्स प्रोडक्ट एक्स के बेचेगी अगले साल, और कंपनी जो है वो प्रोडक्ट वाई के 2000 यूनिट्स बेचेगी। याद रहे कि मैंने ये कहा कि अगले साल, इसलिए क्योंकि हम बजट्स बना रहे हैं, ये एक्चुअली चीज़ें अचीव नहीं हुई, बल्कि हम अपना प्लान सेट कर रहे हैं। हमारा टारगेट ये है कि अगले साल हम एक्स और वाई बेचेंगे और एक्स 900 और वाई 800 का बिकेगा। और एज़ पर माई बजट्स मैं अपना एक टारगेट सेट कर रहा हूँ कि अगले साल मैं प्रोडक्ट एक्स के 1000 और वाई के 2000 यूनिट्स बेचूंगा। अब सवाल ये कहता है कि आप जो है वो, अ, कंपनी का सेल्स Budget बनाओ इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स या इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी। तो क्योंकि ये एग्जांपल बिल्कुल सिंपल है, इस एग्जांपल के हिसाब से अगर कोई मुझे ये कहेगा कि मैं अपना सेल्स Budget बनाऊं इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स, दो तरह के सेल्स Budget होते हैं, एक इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स और एक इन टर्म्स ऑफ रुपीस। अगर कोई ये कहेगा कि आप अपना सेल्स Budget बनाओ इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स, तो उसमें सिर्फ मैं मेंशन कर दूंगा कि मैं कौन-कौन से प्रोडक्ट के अगले साल कितने यूनिट्स बेचूंगा as per my plan, as per my Budget. और लेट से कि मैं प्रोडक्ट एक्स के जो है वो 1000 यूनिट्स बेचूंगा, क्योंकि मेरा जो डेटा दिया हुआ था सवाल के लिए उसमें लिखा हुआ था। और मेरा प्लान ये है कि एज़ पर माई बजट्स मैं अगले साल प्रोडक्ट वाई के, अ, 2000 यूनिट्स बेचूंगा। ये भी इंफॉर्मेशन मेरे डेटा से आती है। और इन टोटलिटी अगर मैं टोटल की बात करूं तो मैं नेक्स्ट ईयर इन टोटलिटी 3000 यूनिट्स बेचूंगा। ठीक है, ये कहलाएगा मेरा सेल्स Budget और ये सेल्स Budget है इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स। ऐसा भी हो सकता है कि सेल्स Budget मुझे बनाना पड़ जाए इन टर्म्स ऑफ रुपीस। अगर मैं रुपीस की फॉर्म में अपना सेल्स Budget बनाऊंगा तो मैं अगेन प्रोडक्ट एक्स लिखूंगा।
In terms of rupees का मतलब कि अगले साल कितने रुपए की सेल्स होगी। और मैं जब प्रोडक्ट एक्स की बात करूँगा तो मैं नौ सौ रुपये का एक यूनिट बेचना चाह रहा हूँ और हज़ार यूनिट्स बेचूँगा which is nine hundred into one thousand and मेरा जो आंसर आएगा प्रोडक्ट एक्स का वो नाइन हंड्रेड थाउजेंड होगा। प्रोडक्ट वाई की अगर बात करूँ, मैं अगले साल प्रोडक्ट वाई के 2000 यूनिट्स बेचूंगा और एक यूनिट 800 का बिकेगा, 800 into two thousand. In totality ये बना 1.6 मिलियन। और अगर इन दोनों को ऐड कर दिया जाए तो इन टोटल रुपीस में जो Budget बनेगा वो होगा 2.5 मिलियन। ये एक बेहद सिंपल एग्जाम्पल थी मेरे सेल्स Budget की। मैंने आपको ये बता दिया कि सेल्स Budget किस तरह का दिखता है। सेल्स Budget दो फॉर्म्स में हो सकता है, या तो सवाल ये कहेगा कि sales Budget in terms of units बना दो, या फिर sales Budget in terms of rupees बना दो, इन टर्म्स ऑफ करेंसी या इन टर्म्स ऑफ वैल्यू बना दो। ठीक है। अच्छा, जनरली ऑर्गेनाइजेशन में जो कोई लिमिटिंग फैक्टर होता है, जिसको हम प्रिंसिपल लिमिटिंग फैक्टर कहते हैं, उसका Budget सबसे पहले बनता है। लिमिटिंग फैक्टर का क्या मतलब है? लिमिटिंग फैक्टर का मतलब ये है कि वो रिसोर्स, वो चीज़ जो लिमिट में अवेलेबल होगी। अ, अगर कुछ सवाल में मेंशन नहीं है कि मटेरियल लिमिटेड है, लेबर लिमिटेड है, तो हम अपना सेल्स का Budget सबसे पहले बनाते हैं, क्योंकि हम ये एज्यूम करते हैं कि जो भी मेरा प्रोडक्ट है उसकी जो डिमांड होगी उसकी एक सर्टेन लिमिट होगी। तो कभी-कभार ऑर्गेनाइजेशंस में हमारे पास कोई लिमिटेड रिसोर्स होती है, अगर यस तो उसका Budget सबसे पहले बनता है कि उसको किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इफ़ नथिंग इज़ मेंशन्ड, हम सबसे पहले अपना सेल्स Budget बनाते हैं और बाकी सारे बजट्स इससे लिंक कर कर बनाए जाते हैं। अब उसकी लिंकिंग कैसे करनी है वो मैं बता दूंगा। सेल्स Budget पहले बनाने की रीज़न ये है कि ऐसा तो नहीं होगा ना कि मैं जितने भी एक्स और वाई बनाऊं बस लोग ख़रीदते जाएंगे। Generally my demand is limited. Generally किसी भी प्रोडक्ट की जो डिमांड होती है उसकी एक लिमिट होती है। मार्केट में उसकी जो डिमांड है, यानी कि लोगों को जितना वो मटेरियल चाहिए उसकी एक लिमिट होती है। जो आपका प्रोडक्ट है, ऐसा नहीं होता कि आप जितना भी प्रोडक्ट बनाओगे बिकता जाएगा, उसकी एक सर्टेन लिमिट होगी। और इसीलिए हम सबसे पहले अपना सेल्स Budget बनाते हैं। सेल्स Budget में हम ये देख लेते हैं कि अगले साल हमें एक्स के फॉर एग्जांपल यहाँ पे हज़ार यूनिट्स बेचने हैं, वाई के 2000 यूनिट्स बेचने हैं, और बाकी सारे बजट्स इससे लिंक कर कर बनाए जाते हैं।